Friends, आज मैं चार तरह की मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे बनाना बिल्कुल ही आसान है। मात्र 10 मिनट के अंदर ये आप चारों मिठाई तैयार कर सकते हैं। इसके लिए ना ही दूध, पनीर, मावा और ना ही चाशनी बनाने की तामझाम है। सबसे बड़ी बात Friends, इसके लिए ना ही आपको गैस जलाने की आवश्यकता है। इसे आप इजीली तरीके से घर के ही सामान से बहुत ही आसान तरीके से तैयार कर सकते हैं। बच्चे बूढ़े सभी को बहुत ही ये पसंद आएगी और इसे आप किसी को गिफ्ट भी दे सकते हैं, क्योंकि जितना ही बनाना आसान है उतना ही ये खाने में टेस्टी भी लगती है। और जिसे भी आप गिफ्ट देंगे या जिसे भी आप खाने को देंगे सभी आपके तारीफ़ ही करेंगे कि आपने ये किस तरीके से बनाई है और आपसे बिना ये रेसिपी की राज जाने हुए कोई नहीं जाएगा। आप इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं कि कितने स्मूथ है और बिल्कुल मुंह में जाके घुल जाने वाली है। तो चलिए Friends, बनाना शुरू करते हैं। मैं सविता आप सबों का स्वागत करती हूँ अपने अपने चैनल पे। तो ये देखिए, मैं सबसे पहला मिठाई बनाने जा रही हूँ जो है काजू की बर्फ़ी। और इसको बनाने के लिए क्या-क्या सामग्री चाहिए तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैं छः चम्मच चीनी ली हूँ और मिठास इतना ही रखिएगा, मेजरमेंट सेम, तो बढ़िया बनकर तैयार होगी। और काजू मैं आठ ली हूँ, इसमें ड्राई फ्रूट्स आप जो भी मिलाना चाहते हैं और मिला सकते हैं। दोनों का अच्छा सा फाइन पाउडर बना के मैं साइड रख दी हूँ। तो ये देखिए, एक बाउल में मैं दो चम्मच मलाई ली हूँ। दो से तीन दिन का ही मलाई लीजिएगा, पुराना मलाई नहीं यूज कीजिएगा। तो अच्छे तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। इसके बाद जो चीनी का फाइन पाउडर तैयार करके रखी हूँ उसे मैं ले ली हूँ। तो पाउडर फाइन ही होना चाहिए, यदि आपको थोड़ा डाउट हो तो उसे छान लीजिएगा। इसे अच्छे तरीके से मिक्स करके तो देखिए घोल मैं तैयार कर ली हूँ। तो देख सकते हैं घोल की क्वालिटी क्वांटिटी कैसी है। चलिए दूसरे जार में मैं एक कप नारियल का बुरादा ले लेती हूँ और हाफ कप मैं मिल्क पाउडर ली हूँ। इसका भी अच्छे तरीके से पाउडर बना के मैं तैयार कर लेती हूँ। और जो मिक्स घोल तैयार करके रखी थी उसी में इस पाउडर को मिक्स करना है। तो अच्छे तरीके से मिक्स करने के पहले मैं इसमें थोड़ा सा मैं इलायची का पाउडर डाल देती हूँ और इसका बढ़िया सा डो तैयार कर लेती हूँ। तो ये देख सकते हैं कितने अच्छी तरीके से डो तैयार हो गई है। और जिस बर्तन में आपको रखना है उसमें तेल का, घी का ग्रीस करके अच्छे तरीके से स्पैचुला की मदद से फैला दीजिए और आधे घंटे के लिए फ्रिज के अंदर रख दीजिए। तो ये देखिए, मैं आधे घंटे के बाद आपसे मिल रही हूँ। तो इसे साइड से फैलाते हुए इसे निकाल लीजिए। इसके ऊपर सिल्वर का वर्क लगा दीजिए और क्योंकि मार्केट का लुक देना है और फिर जिस साइज़ में आपको काटना है उस तरीके से आप काट लीजिए। और इसका देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरीके से बेस बन के तैयार हुई है। इसके बाद आप इसमें बादाम, पिस्ता जिस किसी से सजाना चाहते हैं उसे सजा दीजिए। तो चलिए आपकी ये फर्स्ट रेसिपी बन के तैयार हो गई है। और यदि पसंद आए Friends तो प्लीज़ लाइक शेयर COMMENT अवश्य कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हो तो ज़रूर SUBSCRIBE कीजिएगा। तो इंजॉय कीजिए मेरी इस रेसिपी को। तो चलिए सेकंड मिठाई की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो ये इसके लिए मुझे चाहिए ब्रेड। तो मैं छः से सात ब्रेड ली हूँ। इसके जगह आप कोई भी ब्रेड ले सकते हैं। तो चारों तरफ से किनारे काट करके इसका ब्रेड क्रम्स तैयार कर लेना है। तो ये देखिए मैं ब्रेड क्रम्स तैयार कर ली हूँ। तो इसे एक बाउल में मैं शिफ्ट कर लेती हूँ। तो आप ब्राउन ब्रेड भी इसके जगह यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं हाफ कप नारियल का बुरादा ली हूँ इसमें और बहुत ही टेस्टी ये बन के तैयार होती है। तो ये देखिए मैं शुगर पाउडर ली हूँ। शुगर पाउडर उसका हाफ है, यानी कि वन फोर्थ में ये शुगर पाउडर ली हूँ। इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। हाँ, मिल्क पाउडर मेरी हाफ कप है, यानी कि जितना मेरा नारियल का बुरादा है उतना ही मेरा मिल्क पाउडर है। और इलायची पाउडर भी मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ी फ्लेवर के लिए। आप देना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। तो चलिए इसका भी अच्छे तरीके से डो तैयार करना है। तो पहले अच्छी तरीके से इसे मैं मिक्स कर लेती हूँ। और बिना गैस जलाए Friends बहुत ही इजी तरीके से ये आपकी सारी मिठाई की रेसिपी तैयार हो जाती है। तो ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए मेरी ठंडी दूध है, इसी से मुझे डो इसका तैयार करना है। आपके पास मलाई है तो आप मलाई ही ले सकते हैं। तो मेरे पास मलाई नहीं थी तो मैं ठंडे दूध से ही देखिए मैं डो तैयार कर रही हूँ। दो से चार चम्मच आपकी लगेगी और काफ़ी अच्छी तरीके से डो तैयार हो जाती है। तो जा एकाएक दूध नहीं डालिएगा, नहीं तो गीली हो जाएगी। तो देखिए जिस बर्तन में आपको डालना है अच्छे तरीके से तेल या घी से ग्रीस करके उसमें आप फैला दीजिए स्पैचुला की मदद से। तो ये देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से मैं सेट कर दी हूँ। आधे घंटे के लिए इसे भी फ्रिज के नीचे रख दीजिए, नहीं तो पंखे के नीचे रख दीजिए। काफ़ी अच्छी तरीके से ये सेट हो जाएगी। तो चलिए आधे घंटे के बाद मैं आपसे मिलती हूँ। तो ये देखिए मैं आधे घंटे के बाद निकाल के ले आई हूँ। तो इसे निकालने के लिए पहले चाकू की मदद से मैं चारों तरफ से थोड़ा सा ढीला कर देती हूँ। इसके बाद मैं निकालती हूँ। तो देख सकते हैं कितनी अच्छी बेस बन के तैयार हुई है। अब चांदी का वर्क इस पर लगा देती हूँ। थोड़ी सी देखने में भी अच्छी लगी और मार्केट का लुक भी आ जाए। तो चलिए जिस शेप में आपको काटना है अब इसे आप काट सकते हैं। बर्फ़ी के शेप में काटिए या ट्रेंगल शेप में काटिए या पतले पतले में काटिए। तो चलिए मैं काट के तैयार कर ली हूँ और इसे सजाना चाहते तो सजा सकते हैं। तो मैं बादाम की मदद से सजा दी हूँ, इसे डेकोरेट कर दी हूँ। तो चलिए मेरी इस रेसिपी को आप लोग एंजॉय कीजिए।
फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे मिलती हूँ। तो ये देखिए मेरी तीसरी मिठाई की रेसिपी है। इसे बनाने के लिए मैं चीनी ले ली हूँ छः चम्मच। इसके बाद इसमें मैं देखिए मैं काजू भी ली हूँ। काजू भी मैं छः का मेजरमेंट रखी हूँ। इसका भी पाउडर मैं अच्छी तरीके से तैयार कर ली हूँ। इसे भी एक बॉल में मैं निकाल लेती हूँ और काफ़ी अच्छी तरीके से मिठाई बनके तैयार होगी। तो ये देखिए मेरी मलाई मलाई को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए पहले। इसके बाद जो पाउडर रखे हैं उसी में दे करके इसे मिक्स करना है। तो काफ़ी अच्छे तरीके से देखिए मैं वो मलाई को फेंट करके इस चीनी और काजू वाला में मैं डाल दी हूँ और अच्छे तरीके से मिला लीजिए और इसका भी घोल अच्छी तरीके से तैयार कर लीजिए। तो देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से ये घोल तैयार हो गई है। बिल्कुल ये मिठाई Friends कलाकंद जो है बिल्कुल मार्केट जैसी ये कलाकंद तैयार होती है। इससे ज़्यादा गीली नहीं कीजिएगा। तो देखिए मैं मेजरमेंट छः का ही रखी हूँ। ब्रेड भी मैं छः ही ली हूँ, इससे ज़्यादा नहीं। आप जितनी क्वांटिटी का बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। तो इस चारों साइड से काले काले निकाल दीजिए क्योंकि काला नहीं दिखना चाहिए। और इसका ब्रेड क्रम्स मैं तैयार कर लेती हूँ। इसके बाद मैं इसी घोल में मैं इसे डालूँगी। तो देख सकते हैं कि ब्रेड क्रम्स इसमें मैं मिक्स कर दी हूँ। अच्छी तरीके से इसे मैं मिक्स कर लेती हूँ। इसके बाद इसका डो मुझे तैयार करना है। तो ये देखिए मैं पहले इसमें छः चम्मच ही मिल्क पाउडर भी डाल रही हूँ। तो छः का ही मेजरमेंट रखिएगा। आप देख रहे हैं कि मैं सभी का छः छः का ही मेजरमेंट रखी हूँ। तो इस ठंडे दूध की मदद से मुझे इसका डो तैयार करना है। डो तो तैयार नहीं होगी, यानी कि घोल तैयार करना है। और क्योंकि कलाकंद बन रही है तो ये तो डो तैयार नहीं करना है इसका। तो कलाकंद आप गीले वाले खाना चाहते हैं तो ये लीजिए, आपकी कलाकंद तैयार हो गई है, बिल्कुल दानेदार वाली तैयार हुई है। और यदि आप इसे माने कि काट के खाने वाला बनाना चाहते हैं तो इसे फ्रिज में रखना पड़ेगा। तो ये देखिए इलायची का फ्लेवर के लिए मैं थोड़ी सी इलायची पाउडर डाल दी हूँ और अच्छे तरीके से मिक्स कर दी हूँ। तो ये लीजिए Friends, आपकी कलाकंद ऑलरेडी तैयार हो चुकी है, लेकिन मैं इसे जमा करके तैयार कर रही हूँ। मेरे लिक्विड वाला नहीं है, मेरी ड्राई वाला तैयार कर रही हूँ। तो मैं जिस शेप में रखना है तो उसमें मैं पहले अच्छी तरीके से तेल घी से ग्रीस कर करके उसके ऊपर मैं देखिए डाल दी हूँ। बिल्कुल दानेदार कलाकंद बन के ये तैयार होगी। तो आठ से नौ दस घंटे के लिए मुझे इसे फ्रीजर में रखना है। तो फ्रीज़र में रखने के लिए मैं इसके ऊपर प्लास्टिक पेपर बिछा दी हूँ जिससे बर्फ़ नहीं जमे। और चलिए अच्छे तरीके से इसे बांध करके मैं फ्रीज़र में डाल देती हूँ। आठ से दस घंटे के बाद मैं आपसे मिलूँगी।
तो ये देखिए Friends, मैं इसे आठ से दस घंटे के लिए फ्रिज में रख दी थी और आठ से दस घंटे के बाद ही मैं आपसे मिल रही हूँ। तो इसका पेपर मैं हटा करके आपको दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छे तरीके से ये जम चुकी है और इतने अच्छे तरीके से जमी है कि आप इसे बाहर भी निकाल सकते हैं। तो ये देखिए मैं साइड से ढीला कर रही हूँ जिसे निकालना आसान हो जाए। तो ये देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से जम चुकी है। अब इसे आप जिस शेप में काटना चाहते हैं काट सकते हैं। तो इसके लिए पहले मैं इसमें थोड़ी सी सिल्वर कॉइल लगा दी हूँ। आप उसी बर्तन में ही भी काट के रख सकते थे, बाहर निकालने की भी आवश्यकता नहीं थी, लेकिन मैं बाहर निकाल दी हूँ। तो चलिए बहुत ही टेस्टी आपकी ये रेसिपी बन के तैयार हो गई है, लेकिन मैं इसे थोड़ी सी सजा देती हूँ और बादाम केसर से मैं इसे सजा दी हूँ। आप इसका लुक देख सकते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसी आपकी कलाकंद बन के तैयार हो गई है। तो चलिए Friends, मेरी इस रेसिपी को आप लोग एंजॉय कीजिए। पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हो फ्रेंड तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए अब चौथी रेसिपी बनाने के लिए शुरू करते हैं। देखिए मेरी ये चौथी मिठाई की रेसिपी है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं काजू ली हूँ छः से सात, और उतना ही मैं बादाम भी ली हूँ। आप इसमें ड्राई फ्रूट्स और भी डालना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। तो इसे अच्छी तरीके से मुझे पाउडर तैयार करना है और वन फोर्थ कप मैं इसमें शुगर डाली हूँ। अच्छी तरीके से पाउडर तैयार कर लीजिए और इसमें कोई तरह का रहना नहीं चाहिए दानेदार, इसीलिए मैं इसे पहले छान ली हूँ और उसे साइड रख दी हूँ। तो ये देखिए मेरी गोल्ड बिस्किट है, इसे मैं बिस्किट से तैयार करने वाली हूँ। तो एक रो तो छोड़ करके बाकी सारे बिस्किट मैं ले लूँगी, यानी कि टोटल तीस पीस मैं बिस्किट ली हूँ और उसी तीस पीस के बिस्किट से मैं इस मिठाई को तैयार करूँगी। तो ब्रेड इसका भी बिस्किट को तोड़ करके इसका क्रम्स मुझे तैयार करना है। तो सबसे पहले इस बिस्किट को अच्छे तरीके से तोड़ लीजिए। इस बिस्किट की जगह आप कोई भी बिस्किट ले सकते हैं। तो इसका भी फाइन पाउडर देखिए मैं बना ली हूँ और इसे भी अच्छी तरीके से चालनी में चान लेती हूँ कि यदि कोई तरह का दानेदार हो तो हट जाए। तो ये देखिए जो भी है उसे मैं साइड कर लेती हूँ। तो उसी पाउडर में ही मैं बिस्किट को भी मिक्स कर दी हूँ और मैं इलायची का पाउडर डाल दी हूँ और इन सभी को अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। अब इसका मुझे तैयार करना है डो, तो ठंडे दूध से या आप मलाई से तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं मलाई से ही इसका डो तैयार कर रही हूँ। बिल्कुल आसान है Friends, आप चारों में से जो आप बनाना चाहते हैं कोई भी रेसिपी बनाइए, बहुत ही आसान है बनाना। मात्र पाँच से दस मिनट के अंदर आपके चारों रेसिपी बन जाएगी।
बिना झंझट के ही। तो ये देखिए मेरी अच्छे तरीके से डो तैयार हो गई है। तो चलिए जिस शेप में आप डालना चाहते हैं वो ले लीजिए, तेल और घी से ग्रीस कर लीजिए। तो मैं इसमें कर ली हूँ। अब इसे मैं अच्छे तरीके से इसमें मैं बिछा देती हूँ अच्छे तरीके से। अब फिर जिस शेप में आपको काटना होगा उस शेप में काटिएगा, लेकिन पहले अच्छे तरीके से इसे सेट करना होगा। तो आधे घंटे के लिए इसे मैं फैला दूँगी। तो कोई दिक्कत नहीं है Friends, आप पंखे के नीचे भी रख दीजिए, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे भी रख दीजिएगा, तो आधे घंटे के अंदर सेट हो जाती है। तो ये देखिए आधे घंटे के बाद मैं निकाल के लाई हूँ। इस तरीके से डब्बा को खींचते हुए ढीला कर देती हूँ जिसे निकालना आसान हो जाए। तो देखिए मैं निकाल के ले आई हूँ और अब जिस शेप में आप काटना चाहते हैं काट सकते हैं। तो मैं इसे लंबे लंबे में ही रखूँगी ताकि ये बन के तैयार हो गई है। आप इसमें चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं, नहीं तो सिर्फ पिस्ता काजू से सजा भी सकते हैं। तो मैं सिर्फ इसे पिस्ते की मदद से सजा रही हूँ। तो इस तरीके से Friends आपकी चारों मिठाई की रेसिपी तैयार हो गई है। तो चलिए मेरी इस चारों रेसिपी को एंजॉय कीजिए और यदि पसंद आई हो Friends तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसे आप किसी भी Party में या किसी भी पर्व त्यौहार में बना सकते हैं इजली तरीके से, बिना झंझट के ही घर के ही सामान से ये तैयार हो, हो जाती है। तो चलिए फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा, ख्याल रखिएगा और मेरी पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद Friends. Thank.